पूरा डेटेल के साथ में बताने वाला हूं साथ ही इसी वीडियो में आपको ये भी बताँगा कि वो जो फोरमघ किस तरह से आपको अपलाई करना है और दोस्तो उसका जो एजुकेशनल क्वालिफेकशन हो वो क्या रहने वाला है तो दोस्तो आप यहां पर देख सकते हो कि मैंने यहां पर जो UPPCLA उसकी जो official site उपन करने के बाद में जो vacancy और result का section वो मैंने यहां पर open कर रखा है तो दोस्तो इसके अंदर अब मैं आपको यहां पर बता देता हूँ कि जो UPPCL उसने एक नई जो वेकिंस यानि की जो ने है रिक्वार्मेंट जारी किया है उसके बार में मैं आपको यहां पर बता देता हूँ तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो कि यहां पर जो सबसे पहले वाला जो requirement है उसका यहां पर दिया हुआ है तो दोस्तों यहां पर जो advertisement है वो है for advocate panel in discom तो दोस्तों जो वकील है उनकी भरती जारी की गई है यानि कि advocate की और वो भी discom में वो भी UP PCL में साथ ही दोस्तों इसका जो apply online का जो तरीका है वो यहां पर बताया गया है और इसमें जो forum बरना है वो भी यहां पर जो link का वो active हो चुका है यानि कि दोस्तों इसके जो forum वो भरना शुरू हो चुके है तो दोस्तों सबसे पहले में इसका जो full advertisement है वो आपको बता देता हूँ तो दोस्तों यहां पर इसके अंदर यानि कि जो view download है इसमें हमें जाना है तो finally दोस्तो इसका जो official advertisement है वो हमारे सामने download हो चुका जिसमें दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हो UPPCL यानि कि उत्तरपरदेश Power Corporation Limited जिसमें दोस्तो यह advertisement जारी किया गया है यानि कि 2021 का अब दोस्तो इसमें लगबग 23 जिलों के लिए जो है यह भरती की जाएगी यानि कि 23 जिलों में जो advocate है उनकी भरती की जाएगी और दोस्तो अब आप यहाँ पर साप साप देख सकते हो कि इसमें दियावा है online application are invited from experienced advocates who are interested to be included in the impenlementary list of distribution companies यानि कि धोस्तो यहाँ पर उनके नाम दियेव है और इन गर्ति की जाएगी जिसमें दोस्तो लगबग 23 जिलों के लिए भरती की जाएगी जिसमें दोस्तो साब साप यहां पर बताया गया है कि experienced advocates, जयानि कि जो experience रखते हैं ऐसे वकील फॉरम apply कर सकते और दोस्तों साबसाब बताया गया है कि जो district court है, discom के, उनी में ये जो है बरतिक की जाएगी, जिसमें दोस्तों आप यह पर देख सकते हो कि जो court है, civil court है, consumer forum court है, criminal court है, law間 अदालेत और CGRF court है, इनमें ये जो बरतिक, वो की जाएगी तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो कि यह जो है यहां पर साप साप बता दिया गया है कि जो UP PCL है उसमें जो पहले से यानि कि जो कारिय करते हैं जो वकील वो इसमें जो है फोरम नहीं बर सकते तो उसका आपको ध्यारकना है और साथ दोस्तों यहां पर तो दोस्तों यहां पर अगर आपको कोई भी दिक्कत है अगर कोई भी सूचना यानि कि जानकर ही चाहिए तो दोस्तों आप जो है यूपी पिशिल को सिदा मेल कर सकते हैं और जो है कॉंटेक्ट भी कर सकते हैं जिसमें दोस्तों समय दिया हुआ है 10 से 17 बजे तक और इस समय आप जो है यूपी पिशिल को सिदा कोल करके जो अगर कोई भी परिशानी है या कोई जानकर चाहिए तो आप फोन करके पूछ सकते हैं और जो है मेल भी कर सकते हैं तो दोस्तों इसमें यहां पर दिया हुआ है कि जो ओनलाइन फोरम हो दोस्तों वह 15.9.2021 से सुरू हो चु उपी फिशिल में अप्लाई कर सकता है साते दोस्तों मैं आपको यहां पर यह भी बता देता हूँ कि आपको फोरम किस तरह से भरना है तो इसी के उपर यहां पर एक अपलाई का जो ऊफिशन आ रहा है उसमें हमें जाना और जाने के बादमने इसका जो ऐंगो पर दिया ब mobile number है या email address है वो सारा इसमें भरना है registration करना है फिर आगे ही आप जो है इसमें फोरम जो है अपलाई कर सकते हैं तो उम्मीद है दोस्तों यह जो वीडियो वह आपको काफी पसंद आयोगा अगर दोस्तों वीडियो पसंद आये तो वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें और दोस्तों इसी तरह यूपी पीचेल की पलपल की अब्डेट के लिए एमकेनेकेड में का यूटूब चैनल सब्सक्राइब करें और विलाकन को दबाएं